पर्सनल ईयर नंबर्स की सीरीज स्टार्ट करते हैं। अब जहां हम बात करते हैं पर्सनल ईयर नंबर की, यानी जब हम पर्सनल ईयर की डिटेल समझते हैं तो उसमें से 70-80% चीज़ें हमारे साथ उस साल में घटती हैं जो हमारी पर्सनल को लेकर हैं, यानी हमारी अपनी लाइफ को लेकर हैं। आप में से घर में आपका या किसी का नंबर 1 आ रहा है पर्सनल ईयर या नंबर 2 आ रहा है, तो ये वाली वीडियो अब उन लोगों के लिए है जिनका 1 या 2 आ रहा है। कोई नई कंपनी स्टार्ट कर सकते हो, कोई नए रिश्ते में जुड़ सकते हो, शादी के रिश्ते में जुड़ सकते हो। पर्सनल ईयर नंबर्स की सीरीज स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसको स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे से समझनी पड़ेंगी। अक्सर हम जल्दी में होता है ना, मैम जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। तो पहली चीज़ तो ये, अगर आप बहुत जल्दी में हो तो आप इस वीडियो को शांति से तब देखने आना जब आपके पास एटलीस्ट 15 मिनट डेडिकेटेडली इसको समझने के लिए होंगे। दूसरी चीज़, आप जब इसको स्टार्ट करें तो आप एक डायरी या कॉपी पेंसिल लेके आ जाइएगा, बिकॉज आपसे कुछ कैलकुलेशंस करवाऊंगी। बहुत बड़ी मैथ्स की प्रॉब्लम्स नहीं है, मुश्किल वाले सवाल नहीं है, बहुत सिंपल बेसिक कुछ चीज़ों को एडिशन करना है और एक सिंगल डिजिट पे लेकर आना है, उसी की बदौलत हम आगे चलेंगे। अब एक और सवाल ये आता है कि मैम हम किस चीज़ को सुनें या किस चीज़ को मानें, astrology को समझें, numerology को समझें, पर्सनल ईयर को समझें, ना Date of Birth के हिसाब से हम अपना prediction देखें या फिर हम अपने राशि के हिसाब से prediction देखें। तो मैं आपको कुछ चीज़ें बहुत जल्दी से क्लियर कर देती हूँ ताकि आपको एक चीज़ की क्लैरिटी हो जाए क्या-क्या चीज़ कहाँ-कहाँ काम करती है।
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
जब हम नंबर्स की बात करते हैं तो numerology के बेसिस पे अगर हम बर्थ नंबर या डेस्टिनी नंबर की बात करते हैं तो बर्थ नंबर वाले ट्रेट्स होते हैं, मतलब हमारे बर्थ के टाइम पे जिस नंबर से हम पैदा हुए हैं उस तरह के हमारे ट्रेट्स हैं, उस तरह की हमारी पर्सनैलिटी है। डेस्टिनी नंबर क्या है, आपकी, आप कहाँ डेस्टिन्ड हो जाने के लिए, क्या करने के लिए, किस रास्ते पर चलते हुए कहाँ पहुँचना है, वो आपका डेस्टिनी नंबर है। दोनों ही आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बिकॉज ये आपकी पर्सनैलिटी और ये आपको किस रास्ते पर ले जाकर कहाँ पहुँचाना है उसकी बात करता है। तो ऐसे में जब जब हम इन नंबर्स में से किसी के साथ कनेक्ट होंगे तो वो एक जेनरिक prediction होगा, यानी इस तरह के नंबर्स वाले लोग इस तरह के होंगे और ये अगर आपका डेस्टिनी नंबर है तो आप जनरली इस डायरेक्शन में जाएंगे। अब अगर हम astrology की बात करते हैं, यानी राशियों की बात करते हैं, सन साइन की बात करें, मून साइन की बात करें, सन साइन आपकी पर्सनालिटी, अगेन आप किस तरह से, अ, दिखते हैं, कैसे प्रतीत होते हैं, आपकी पर्सनालिटी, दुनिया आपको किस तरह से देखती है वो है। मून साइन, चंद्र राशि क्या है, आप अंदर से किस तरह के इंसान हैं, आपके अंदर जो गतिविधियां चल रही हैं, आप किस तरह की पर्सनालिटी इंटरनली आप हो। जो सच्ची पर्सनालिटी होती है वो अंदर वाली पर्सनालिटी होती है। दिखावा तो हम लोग कहते हैं ना, चेंज हो ही जाता है किसी भी कारण से। तो जो मून राशि है वो बताएगी आपकी पर्सनैलिटी किस तरह की है और उसका अगेन डिपिक्शन मैं कहूँगी जेनरिक होगा। अब जहाँ हम बात करते हैं personal year number की, पर्सनल ईयर नंबर होता है आपका अपना personal year number. No doubt number तो नौ के नौ ही है, किसी ना किसी का कोई ना कहीं तो फॉल करेगा। तो पर्सनल ईयर नंबर आने के नाते आप किसी चीज़ को लेकर एक थोड़ा स्पेसिफिक हो जाते हैं, यानी जब हम पर्सनल ईयर की डिटेल समझते हैं तो उसमें से सत्तर अस्सी परसेंट चीज़ें हमारे साथ उस साल में घटती हैं जो हमारी पर्सनल को लेकर हैं, यानी हमारी अपनी लाइफ को लेकर हैं। और जो बेस्ट होती है prediction वो होती है आपकी अपनी पत्री, आपकी अपनी horoscope, आपकी अपनी जन्म कुंडली, क्योंकि आपका एक स्पेसिफिक डेट है पैदा होने की, आपका स्पेसिफिक टाइम है, जिस टाइम आप पैदा हुए सूर्य वहाँ कहाँ था, चंद्र कहाँ था, उससे आप जब वो कंप्लीट साइकिल सन लेकर आता है 365 डेज़ के बाद वही सूर्य पहुँचता है जिस टाइम पे आप पैदा हुए थे, उसके बाद से हमारी लाइफ में चेंजेस आते हैं और उससे हम एग्जैक्टली देख पाते हैं कि आपका अगला साल कैसा होने वाला है। अब आपको लगेगा मैम ये तो टू मच ऑफ इन्फॉर्मेशन हो गई, तो करें क्या, हम अपने नाम से देखें, नंबर से देखें, कहाँ से देखें। तो मैं सबसे पहले इतने सालों का जो मेरा एक्सपीरियंस वो ये कहता है कि पर्सनल ईयर नंबर से आप बहुत अच्छे से कनेक्ट होंगे। अब अगली पॉइंट नंबर टू पे आते हो। हर किसी को पर्सनल ईयर देखने का तरीका अलग-अलग होता है, हर किसी के पर्सनल ईयर की डेफिनेशन अलग-अलग होती है। मतलब एक कहते हैं ना, जैसे मैथ्स का सवाल अगर कोई दे दिया तो उसको सॉल्व करने का तरीका सबका अलग-अलग होगा, और कोई लंबे इलेबोरेट मेथड से करेगा, कोई सिंपल मेथड से करेगा, कोई किसी तरह से करेगा। ये भी बात क्लियर हो गई जी। अब हम मुद्दे की बात पे आते हैं। I know चार मिनट आपके ले लिए हैं मैंने, बट ये ज़रूरी था क्योंकि जब तक आपको क्लैरिटी नहीं होगी ना, आप एक वीडियो देखेंगे फिर दूसरे की देखेंगे फिर तीसरे की, मतलब आप इतने सारे कंटेंट क्रिएटर्स की वीडियो देखेंगे, इतने सारे एस्ट्रोलॉजर्स की, इतने सारे न्यूमरोलॉजिस्ट की देखेंगे, फिर आप बोलेंगे मैम हम तो कंफ्यूज हो गए, क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है। तो यहाँ पे आपको ये बोलूँगी, अब जिस तरीके से मैं आपको अपना पर्सनल ईयर नंबर निकालना बता रही हूँ, आप अपना पर्सनल ईयर नंबर निकाल लीजिए। निकालने के बाद आप इसी तरह से पिछले साल का और उससे पिछले साल का भी निकाल लीजिएगा। दो साल से मैं पर्सनल ईयर की predictions डाल रही हूँ, आप उनके साथ कनेक्ट करते हुए देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें सच थी, किस तरह से थी और क्या-क्या बातें आपकी लाइफ में हुई। यहाँ से आपको पुख्ता हो जाएगा कि ये पद्धति, ये मेथड आपके लिए सटीक काम कर रहा है। चलो जी, हो गया, पाँच मिनट हो गए। अब मैंने पहले ही कहा था थोड़ा सा लंबा हो गया वीडियो। डायरी उठा लीजिए और डायरी उठा के अपनी Date of Birth लिख लीजिए। हम बात करेंगे पर्सनल ईयर की और इस वाली वीडियो में मैं दो पर्सनल ईयर्स की बात करूंगी, पर्सनल ईयर वन और पर्सनल ईयर टू। अब ये यहाँ तक कैसे डिराइव करना है, तो सबसे पहले आप अपने और अपने परिवार में जितने लोग हैं उनकी Date of Birth और मंथ ऑफ बर्थ, ये दो ही चीज़ें चाहिए मुझे, इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। तो Date of Birth, अगर मैं आपको अपना एग्जाम्पल देती हूँ, 21 नवंबर है मेरी Date of Birth, तो 21 21 लिख लिया मैंने, मंथ ऑफ बर्थ लिख लिया, नवंबर का 11 है, इलेवेंथ मंथ है ना, 11 हो गया। अब हमने prediction करनी है 2025 की। 2025 में 20 को हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, हम 25 को कैलकुलेट करेंगे। मैं बताती हूँ इसके बाद भी है कुछ। तो 25 हमने लिख लिया, तो 21 हो गया, 11 हो गया, 25 हो गया। अब इसके बाद मैं कैलेंडर उठाऊंगी और देखूंगी अगले साल 21 नवंबर को मेरा बर्थडे कब पड़ता है, कौन से डे को पड़ता है। तो मेरा अगले साल बर्थडे पड़ रहा है Friday को। Friday के लिए भी एक नंबर दिया जाता है, वो नंबर है नंबर 6। अब ऐसे में आपको देखना है आपका बर्थडे कौन से डे पड़ रहा है, वो पर्टिकुलर नंबर यहाँ आएगा। मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन से डे को कौन से नंबर मिलते हैं। अगर हम संडे की बात करें तो संडे गवर्नड होता है सूर्य से, सन से, और नंबर मिलता है उसको 1। मंडे की बात करें तो मंडे गवर्नड होता है मून से और उसका नंबर है 2। ट्यूसडे की बात करें तो ट्यूसडे गवर्नड होता है मार्स से और मार्स का नंबर है 9। वेडनेसडे की बात करें तो वेडनेसडे गवर्नड होता है मरकरी से और उसका नंबर है 5। थर्सडे की बात करें तो थर्सडे गवर्नड होता है जुपिटर से और उसका नंबर है 3। Friday की बात करें तो वो गवर्नड होता है वीनस से और उसका नंबर है 6। सैटरडे की बात करें तो गवर्नड होता है सैटर्न से और उसका नंबर है 8। अब आपको ये नंबर्स मिल गए। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि इससे आपको अपने परिवार के सारे लोगों की कैलकुलेशन करनी आसान हो जाएगी। ठीक है जी, अब यहीं पॉज कर लो और उसके बाद आप सबकी date of birth, month of birth 2025 का 25 प्लस उनका बर्थडे किस डेट डे को पड़ रहा है। डेट तो सेम ही रहेगी ना, 21 नवंबर तो 21 ही रहेगी। तो 21 नवंबर अगर अगले साल Friday को पड़ रहा है तो हम वो Friday के नंबर 6 को ऐड करेंगे। अगर आप इस चैनल के साथ नए जुड़े हो तो आपका स्वागत है। और अगर आप मेरी पूरा वीडियो से आपको कहीं भी आपकी लाइफ में इम्पैक्ट आया है, कुछ भी चेंज आया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, ताकि लगातार जो मेरी प्रेडिक्शंस की सीरीज़ आ रही हैं और ये वीडियोस आ रही हैं, इनकी बदौलत आप अपनी लाइफ में वो चेंज ला पाएँ और आपको हेल्प मिल पाए। तो आपने कर लिया, अब लिख लिया। आप में से घर में आपका या किसी का नंबर 1 आ रहा है पर्सनल ईयर या नंबर 2 आ रहा है, तो ये वाली वीडियो अब उन लोगों के लिए है जिनका 1 या 2 आ रहा है। तो मैं स्टार्ट करती हूँ नंबर 1 से। अब नंबर 1 की अगर बात करूँ तो 1 गवर्न, जैसे मैंने कहा, सूर्य से, सन देवता से है, और किसी भी चीज़ की शुरुआत गिनती में 1 से शुरू होती है। तो समझ आना चाहिए आपकी लाइफ में इस साल 2025 में सूर्य देवता का भर भर के भर भर के आशीर्वाद है। मैं गर्मी की बदौलत नहीं कर रही, मैं सूर्य की तरह चमकने की बात कर रही हूँ। तो आपके लिए 3 कीवर्ड्स होंगे। कौन से हैं वो 3 कीवर्ड्स? सबसे पहला कीवर्ड्स है नई बिगनिंग का, दूसरा वाला जो कीवर्ड है वो है एक्शन का, और तीसरा वाला जो कीवर्ड है वो है न्यू गोल्स का। तो जब आपको समझना ये है कि ये तीनों चीज़ें जब आपके सामने आ गई तो इस साल में आपको यही करना है।
जो आपकी घिसी पिटी तरीके से जो काम कर रहे थे या बहुत अच्छा कर रहे थे या जिस भी तरह से कर रहे थे, आपको अपनी सोच में नया कुछ लाना है, आपको अपनी बातों में कुछ नया लाना है, अपने काम में कुछ नया लाना है। तो जब भी हम किसी चीज़ की शुरुआत करते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, मेहनत ज़्यादा होती है। कोई भी, जैसे हम नए घर में आए तो मेहनत ज़्यादा होगी बिकॉज उसको अच्छे से रखना, रख रखाव करना होगा। नए ऑर्गेनाइजेशन में काम करने चले तो हमें दोबारा मेहनत करनी होगी क्योंकि हमें अपने आप को प्रूव भी करना है और हमें बहुत सारी चीज़ें समझनी है, सीखनी है और उसके बाद इम्प्लीमेंट करनी है। तो आपको हो सकता है बहुत सारी एक्सपेरिमेंटेशन करना पड़े, आपको बहुत सारी नई नई चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना पड़े। तो आपको नया सीड सो करने का टाइम आ रहा है, इस साल में आपको वो करना ही करना है। अब एक नया आपकी ज़िंदगी का साइकिल इनिशिएट हो रहा है जो अब तक बहुत सालों से करते आए थे, बहुत कुछ चल रहा था, अब उस चीज़ में एक नयापन आएगा। घर मूव हो सकता है, जगह, काम की जगह मूव हो सकती है, बिजनेस नया कोई ऐड हो सकता है, ग्रोथ हो सकती है, कोई नई कंपनी स्टार्ट कर सकते हो, कोई नए रिश्ते में जुड़ सकते हो, शादी के रिश्ते में जुड़ सकते हो, काम में जुड़ सकते हो, किसी भी तरह से कुछ नया होगा जो इनिशिएट होगा। आप मेंटली, फिजिकली, इमोशनली और ज़्यादा अपने आप को हैप्पी फील करोगे, बेटर फील करोगे, अच्छा फील करोगे। अगर आप जॉब में हैं, अगर आप बिजनेस में हैं, आपको success मिलनी ही मिलनी है, आप सूर्य की तरह चमकेंगे ही चमकेंगे। आपकी ब्रांडिंग, आपकी ज़िंदगी की जो ब्रांडिंग है ना, वो होने वाली है। आप अलग तरीके से पहचाने जाएंगे, अलग आपका नाम होगा, अलग आपकी पहचान होगी। अब कुछ चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, जैसे जो भी आपकी नई अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, अब ऐसा है ना, अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं तो दस्तक देती हैं ना, आपको बताती हैं जी हम आ गए हैं, बट बहुत बार हम उसको इग्नोर कर देते हैं। किसी ने आपको नया आइडिया दिया, आपने कहा हाँ हाँ बहुत अच्छा है, लेकिन चलो सोचते हैं, और फिर उसके बाद वो ठंडे बस्ते में चला गया। आपके पास कोई फाइल आई मूव होके, तो आपने कहा अच्छा देखता हूँ, आइडिया तो अच्छा लग रहा है, करता हूँ इसको, कुछ करता हूँ, ये फिनिश कर लूँ उसके बाद सोचता हूँ, यानी वो फिर से ठंडे बस्ते में चले गई। आपको अपना कॉन्फिडेंस को ग्रो करना ही करना है, आपको ओपन अप करना ही है, आपको बड़े बोल्ड और न्यू डिसीजंस लेने ही लेने हैं। अगर आप उसी सेम साइकिल में रह जाएंगे तो इस वन ईयर का बिल्कुल फ़ायदा उठा नहीं पाएंगे। आपको लगेगा सडन चेंज आ गया आपकी एनर्जी के अंदर, आपको सडनली लगने लगेगा कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़, यार इसके अंदर तो मुझे कुछ अलग सा ही दिख रहा है, मेरा कुछ अलग सा ऐसा फील आ रहा है कि कुछ कर सकती हूँ। इसके अलावा बहुत फेयरलेस आपके अंदर एक वो फीलिंग आ जाएगी कि कर डाल, कर सकता हूँ, कर लेता हूँ। तो ये फीलिंग को कंटिन्यूटी में रखना है और इसके लिए आप एक, जब आपके अंदर इस तरह से कुछ चेंज आता है तो जो चीज़ आपको बहुत ध्यान रखनी है वो है एक क्रिस्टल जो मैं बताऊंगी, कार्नेलियन। और कार्नेलियन का क्रिस्टल आपको उसी जोन में रखेगा क्योंकि कार्नेलियन सेक्रल चक्रा के साथ काम करता है। इसके साथ साथ सन के साथ जो काम करता है बहुत ही ब्यूटीफुल, वो है सनस्टोन। तो जब आपको लगने लगे नए अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, नया काम मिल रहा है, नई चीज़ों की तरफ ध्यान जा रहा है, आपको मिटिकुलस अटेंशन उसके अंदर लानी है और आपको उसको होलिस्टिकली बहुत अच्छे से, कहते हैं ना, एक ईगल्स व्यू से देखना है, तो सनस्टोन आपको इस चीज़ में बहुत बहुत मदद करेगा। एक और बहुत ब्यूटीफुल सी चीज़ है, जो आपका लिविंग स्टैंडर्ड है अभी फ़िलहाल जो भी रहा है उससे ज़्यादा ही होगा, उससे बेटर ही होगा। नई गाड़ी, नया घर, नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं। अगर आप एक म्यूजिशियन हैं, अगर आप एक ऑथर हैं, राइटर हैं, आप कुछ अच्छा अपनी कलम से लिखते हैं या कुछ अच्छी बातें करते हैं, या आप एक बहुत अच्छे एंटरप्रेन्योर हैं और कुछ आइडियाज़ को लेकर इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, तो उन सब चीज़ों में आपको बहुत हद तक success मिलेगी। और मेहनत ज़रूर है, मेहनत से घबराना नहीं है, काम करते रहना है, success डेफिनेटली है और बहुत ज़्यादा success है। आपकी ज़िंदगी में हर एरिया ऑफ योर लाइफ एक मज़ेदार बड़ा सा चेंज है, उस चेंज को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है। अब दो चीज़ों के लिए मैं ज़रूर ज़रूर नॉक नॉक बोलूँगी। देखो, जब भी हम किसी नई एनर्जी में आते हैं तो हम अपने कंफर्ट जोन से हट जाते हैं, मतलब हमारा वो जोन नहीं रहता और हमें ऐसे लगता है मेहनत करनी पड़ रही है, डबल काम करना पड़ रहा है, शायद एफर्ट ज़्यादा जा रहे हैं। पहले तो बैठे बैठाए रिजल्ट आ जाता था या वो जो चल रहा था वो अच्छा ही चल रहा था, अब ये नया ही क्यों ले लिया। तो जब जब आपके मन में ये वाले विचार आए ना, ये क्यों कर लिया यार, क्या पंगे ले लिए, क्यों मुसीबत ले ली, ऐसे ही ठीक थे ना, सही तो था सब कुछ, उसी टाइम अपने आप को ये कहना, ये अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आएगी। तो इस जोन से, नेगेटिविटी वाले जोन से या पेसिमिज्म वाले जोन से या स्लो डाउन वाले जोन से, या आपको ये वाला जोन जो कहता है रुक जा, ठहर जा, कल, आज नहीं कल परसों, उससे जोन से आपको बाहर निकलना ही निकलना है और ये आपके साथ बार बार होगा। दूसरी चीज़, अपने मन से फियर और एंग्जाइटी हटा देना। बिल्कुल उस तरह से अगर सूरज के सामने बादल आ जाते हैं तो वो फियरफुल नहीं होता, एंग्शियस नहीं होता, ओह बादल आ गए अब क्या होगा, नहीं, वो फिर भी उसी तरह ब्राइट एंड शाइन होता है। थोड़ी देर बाद बादल चले जाते हैं। तो जब आपको फियरफुलनेस लगे या एंग्जाइटी लगे, आप उसको अपनी लाइफ से टाटा बाय बाय कर दीजिएगा। चलिए जी, अब बारी आ गई personal year number 2 की। 2 की मतलब आप किससे गवर्नड हैं? आप चंद्रमा की रोशनी से गवर्नड हैं, आप मून की, जो कि आपकी अंतरात्मा है, जो आपका दिल है, जो आपकी इच्छा है, जो आपकी फीलिंग्स है, जो आपकी इंट्यूशन है, वो सब चीज़ें आपकी लाइफ में इस टाइम पे काम करेंगी। दो बात करता है चंद्रमा की, दो बात करता है पार्टनरशिप्स की। तो सबसे पहले तो देखिए आपके लिए कीवर्ड्स क्या हैं इस साल रहेंगे। पहला है कॉपरेशन, दूसरा है न्यू पार्टनरशिप्स, पर्सनल भी हो सकती हैं और बिजनेस की भी हो सकती हैं, तीसरा है बैलेंसिंग बिटवीन थिंग्स, चौथा है पेशेंस और पांचवा है पीस। अब इसी के इर्द गिर्द रचा बसा है आपका ये, ये वाला आने वाला साल। तो जब दो है, चंद्रमा है, इंट्यूशन है, चंद्रमा से है, अब आपको काम पिछला अगर आपका वन था और वन से आप टू पे आए हैं तो समझ लीजिए आपने बहुत मेहनत करी है, बहुत काम किया है, बहुत जी जान के मेहनत करके आप किसी एक नई जगह पे पहचान बना चुके हैं। आप थोड़ा सा स्लो डाउन, शांति, बैलेंस करके चलो चीज़ों को, अपनी पर्सनल लाइफ अपनी प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस करो, लाइट साइड लाइट की और डार्क साइड लाइफ की, इसको बैलेंस करो, यिन एंड यान एनर्जी को बैलेंस करो, यानी हर चीज़ में बैलेंस करो। कोई भी चीज़ आप दो मिलकर नई पार्टनरशिप्स में आ रहे हो, कोलैबोरेटिव वे में कर रहे हो, कुछ नया काम कर रहे हो, ऐसा काम जहां दो लोग मिलकर काम कर रहे हैं, बिलीव यू मी वो आपको बहुत सारी success देंगे। वैसे भी इस साल के अंदर डबल टू भी है तो वो पार्टनरशिप्स की भी बात करता है। इस साल आपकी जो पर्सनल मैग्नेटिज्म है ना, वो बढ़ चढ़ कर बोलेगा। आपका काम तो अभी तक बोल ही रहा था, आपका मेहनत, आपकी जॉब, जो भी जिस चीज़ में आप मेहनत कर रहे थे वो था। अब इस साल आप एज अ पर्सन आप अपना, अपनी छवि, अपना नेम, अपना फेम, ये सब बना पाएंगे। आपको सुनना किसको है? अपनी इनर वॉइस को, अपनी इनर इंट्यूशन को सुनना है। इस साल आपके लिए वरीज कम होंगी, आपके लिए स्ट्रेस कम होगा और आपको ऐसा लगेगा कि आपको आंसर्स बहुत जल्दी से और बहुत पहले से मिल रहे हैं। आपके लिए स्पेशली फुल मून और न्यू मून का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन फर्स्ट क्वार्टर और लास्ट क्वार्टर का भी टाइम इस साल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जब भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं तो आप फुल मून पे, न्यू मून पे, फर्स्ट क्वार्टर और लास्ट क्वार्टर, हर महीने में 28 दिन में जब ये चार इंपॉर्टेंट डेज आएंगे, इन दिनों में आपको शांति से बैठना है, ध्यान लगाना है, ध्यान लगा के इंट्यूटिवली एज सच डाउनलोड्स की कोशिश करनी है कि आपको समझ में आ पाए क्या मैं एक्शन लूँ, क्या नेक्स्ट स्टेप लूँ, क्या कोलैबोरेटिव वे में करूँ जिससे कि मुझे बहुत सारा success और फ़ायदा मिले। आपके भी लिविंग स्टैंडर्ड्स इंप्रूव होने वाले हैं फॉर श्योर। आपका जो घर होगा उसमें कुछ नई चीज़ों के एडिशन होने ही वाला है। इसके बाद अनदर इंपॉर्टेंट थिंग है, बहुत बार आप सोचोगे दिल की सुनो या दिमाग की सुनो। देखो दिमाग तो हमेशा बोलता है, हमेशा बोलता है। दिल की जो आवाज़ होती है ना, धीरे से होती है, छोटी सी होती है, लेकिन बहुत ही प्यारी आवाज़ होती है। तो 99.9% ऑफ द टाइम हम सब लोग अपने दिमाग की सुनते हैं। आदत जो पड़ी होती है ना शुरू से, बचपन से टीचर्स ने स्कूल में दिमाग चलाना सिखाया, उसके बाद घर के भी लोगों ने दिमाग चलाना सिखाया, और फिर भी ऐसे अक्सर कहा कह दिया जाता है ना, अरे तुम दिमाग से पैदल हो क्या। तो ऐसे में बार बार क्योंकि आप दिमाग, ब्रेन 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 ब्रेन, तो हम उसको इतना ज़्यादा ओवर बर्डन कर देते हैं चीज़ों से कि हम अपने हार्ट की सुनना छोड़ देते हैं। इस साल आप अपने दिल की ज़्यादा सुनिएगा, दिमाग की तो सुनोगे ही सुनोगे। जब भी कोई डिसीजन लेने लगो, दिल पर हाथ रखना है और ये सोचना है कि अगर मैं होता इस जगह पे तो मैं क्या कहता, ये करता या नहीं करता, ये करती या नहीं करती। As an as a third person जो बाहर से देख रहा है उस डिसीजन को लेने से पहले, फिर सोचना कि मेरी अगर फ्रेंड या मेरी पेरेंट या मेरी मदर या मेरी सिस्टर या मेरा कोई अपना बहुत करीबी ये डिसीजन लेने वाला होता तो मैं उसको क्या सजेस्ट करता या करती, वहीं पे आपको आंसर मिल जाएगा। तो अपनी इनर सेल्फ के साथ आपको कनेक्ट करना है और मेडिटेट हर रोज़ करना है। बिलीव मी, आपको अपनी लाइफ इतना ब्यूटीफुली चेंज होते हुए दिखेगी इस साल। आपको रियल एस्टेट से भी बेनिफिट मिल सकता है, तो अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप करना चाहते हैं, पिछले साल नहीं कर पाए, तो आप रियल एस्टेट में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऑल राइट जी, अब इसके बाद एक छोटा सा काम ज़रूर बोलूँगी आपको करने को, अगर आपने अभी तक नहीं किया है, मैं कहूँगी जर्नलिंग स्टार्ट कर दीजिएगा। अगर ये आपकी हैबिट भी नहीं रही है और आपको ऐसा लगता है आफत है, बिलीव मी, जर्नलिंग करते ही आपकी क्लैरिटी ऑफ थॉट्स बनने लगेंगे। अगर आपको लगता है ना कि मैं मेडिटेट ज़्यादा नहीं कर पाता, मुझसे मुश्किल है करना मेडिटेट, ज़्यादा देर नहीं बैठा जाता, जर्नलिंग तो कर सकते हो। जब जर्नलिंग करो तो वीक में एक बार ज़रूर जर्नलिंग करिएगा। आप चाहेंगे, अगर मुझे बोलेंगे तो मैं जर्नलिंग का कोर्स जल्दी ही ले आऊँगी, ताकि आपके लिए वो वर्कशॉप अटेंड करके ईजी हो जाए कि किस तरह से हम जर्नलिंग कर सकते हैं, क्या-क्या तरीके हैं। मैंने लास्ट ईयर की थी वर्कशॉप, पर वो लाइव वर्कशॉप थी। अब आप बोलोगे तो मैं उसको रिकॉर्डेड बना के ले आऊँगी। किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी, हरी इज़ वरी, हरी नहीं करनी। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, आपको प्लानिंग बहुत ढंग से करनी है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जब आपकी हरी नहीं होगी, वरी नहीं होगी, प्लानिंग ढंग से होगी तो एग्जीक्यूशन अपने आप बहुत अच्छा कमाल का होगा ही होगा। जब जब आपको ऐसा लगने लगे थोड़ा सा emotional side up and down जा रही है, यानी दिमाग ज़्यादा चढ़, बढ़ चढ़ कर बोल रहा है, मन की नहीं सुन पा रहे हो, दिल की नहीं सुन पा रहे हो, दिल से नहीं जुड़ पा रहे हो, तो ऐसे में आप दो चीज़ें यूज़ कर सकते हो। पहला है एज्यूराइट। एज्यूराइट का क्रिस्टल जब आप पहनोगे, चाहे मेडिटेशन के टाइम में, चाहे जर्नलिंग के टाइम में, चाहे आप प्रेयर के टाइम में, सोने से पहले थोड़ी देर हाथ में पहन के आप मेडिटेट करोगे, फिर उतार के रखोगे तो भी, या सवेरे जल्दी उठने वाले हो तब भी, अगर आप एज्यूराइट ब्रेसलेट को यूज़ करोगे आपको बहुत क्लैरिटी ऑफ थॉट आएंगे, जो डिसीजंस लोगे वो बहुत अच्छे डिसीजंस होंगे, विद रिजल्ट आप अपनी हायर सेल्फ से बहुत अच्छे से जुड़ पाओगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट क्रिस्टल जो आप यूज़ कर सकते हो वो है एक्वामरीन। एक्वामरीन इस साल आपको हेल्प करेगा। देखो ये साल 9 नंबर का है वैसे न्यूमरोलॉजिकली देखें, और 9 एंड 2 के ना दोस्ती बहुत प्यारी है, क्योंकि 9 मैस्कुलिन है और 2 फेमिनिन है। वो जब दोनों जुड़ जाते हैं तो दोनों के दोनों यिन एंड यान एनर्जी को कंप्लीट करते हैं। तो ऐसे में जब जब आपको ऐसा लगने लगे कोई भी एक साइड ऊपर नीचे जा रही है, नहीं समझ आ रहा, या मुझे इमोशंस ज़्यादा हावी हो रहे हैं, या मेरा दिमाग ज़्यादा चल रहा है, या मेरा दिल ज़्यादा चल रहा है, तो ऐसे में आपको करना क्या होगा, ऐसे में आपको एक्वामरीन का ब्रेसलेट यूज़ करना होगा और वो ब्रेसलेट आपको क्लैरिटी ऑफ थॉट देगा, आपकी इमोशनल हेल्थ को अच्छा रखेगा, आपको बहुत अच्छे से फोकस बनाने में भी हेल्प करेगा। मतलब जो डिसीजन आप गलत वेवरी हो सकते हैं, एक्वा मरीन पानी सा पा, नाम से ही समझ आना चाहिए। तो जब हमारी बॉडी में ये फ्लक्चुएशन आती है, बिकॉज 2 है आपका नंबर, तो मून से इम्पैक्ट हो गए ही हो गए, तो use aquamarine for the help. तो जी ये हो गए हमारे दो personal year numbers, number 1 और नंबर 2। डेप्थ में थे, लंबे थे, but at the same time जो बिगिनिंग का ज्ञान था वो ज़्यादा ज़रूरी था, बिकॉज इसके बाद जब आप बाकी के वीडियोस देखते चले आएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ उसकी बनिस्बत मुझे ज्ञान ठीक से मिल पाया और मैं चीज़ों को अच्छे से समझ पाया।